पिछले कुछ है दो क्लासेस में हमने नंबर सिष्टम के दो टॉपिक्स को सॉल किया है नंबर सिष्टम संख्या पद्धती हम देख रहे थे संख्या पद्धती में सबसे पहले हमने जाना अंको को या बिजिट काउंट करना ठीक है बिजिट काउंट करना और कल हमने सिखा कि आपके पास अगर कोई परिमे संख्या है परिमे संख्या है उसे पी बाई क्यू के फॉर्म में बदलना ठीक है ये दो चीजे हमने क्या कर लिए हैं सीख लिए है आज का जो टॉपिक रहेगा उसमें हम जानेंगे यूनिट डिजिट इकाई अंग ग्याद करना कि किसी भी नंबर्स अगर आपको एक्जाम में दिए जाते हैं उसके यूनिट डिजिट कैसे आपको पता लगाना है ठीक है यूनिट डिजिट इकाई अंग आजए है इकाई अंग ग्याद करना ध्यान से देखेंगे बिल्कुल कॉंसेप्ट समझते हुए चलेंगे फिर आपके जितने भी बड़े बड़े जितने कुश्चन आते हैं इससे हो बिल्कुल आसानी से आपके सॉल हो जाएक है बड़ आपको कॉंसेप्ट समझना जरूरी है karışेकमे अगर कहीν पर भी अगर डाउट होगा तो आप आपने पिछले जो digit count करने का देखा था उसमें मैंने आपको बताया था जैसे कि अगर आपके पास कोई number है 12345 ऐसा कोई number है तो मैंने आपको बोला simple digit count कर ले digit count किये तो आप बताये sir यहाँ पर कितना digit है इसमें 5 digit है ठीक है यह आपने सीखा था अब हम लोग जो digit find करना सीख रहे है unit digit इकाई यंग उसका मतलब यह है कि अगर मालो की बाद आपको यहाँ पर कोई question दे दिया उसमें लिखा है 2 into 3 into 4 into 6 एक नंबर दिया हुआ है तो आपको बोलेगा कि इसको आप multiply करो और multiply करने के बाद पूरे नंबर को नहीं पूछ रख केवाल unit digit हो जैसे इसे अगर हम लोग प्रटी प्लाइ के लिए कितना हो जाएगा आपके पास 144 ठीक है 144 तो आपको मिला 144 बड यह पूछना क्या चाहरा है unit digit हो तो unit digit में अगर आपको पूछे का तो answer क्या होगा आपका 4 तो आपका इकाई यंग क्या मिलेगा आपको 4 मिलेगा तो उसको केवल क्या जानना था इकाई यंग जानना था तो आपको इकाई यंग answer देना था क्या 4 ठीक है लाइक आपको और question है सी पूछ ले 23 24 26 into 27 बदाइए इसमे unit digit क्या होगा आप देखे यहाँ पर इतने बड़ unit digit पर ही focus करना है then जब आप unit digit पर focus करते हैं तो यहाँ पर unit और unit को multiply कीजिए कितना हो जाएगा यह 4th रिजा 12 होगा 12 का केवल unit digit को लीजिए कितना 2 को 2 को आगे आप फिर forward कीजिए और 6 से multiply कीजिए तो 2 into 6 कितना हो जाएगा 12 और 12 में फिर क्या ले लोगे आप 2 ले लोगे ठीक है फिर 2 को फिर multiply करें किस से 7 से और 2 7 से multiply मिलेगा कितना आपको 14 और 14 में क्या लिख लेंगे हम 4 केवल और केवल मैंने क्या कहा कि आपको 1 अंग या unit digit पर focus करना है आपको complete number के बारे में यहाँ पर किसी भी प्रकार से pressure नहीं किया गया है इसलिए केवल आपको किस पर focus करना है इकाई अंग पर ध्यान दे रहे है ठीक और question देख लेते हैं यहाँ पर कुछ इसी type के ठीक है इसका answer बताने के लिए try करेंगे एक बार online में भी अगर जुड़े हैं तो answer आप देंगे इसका क्या होगा बताइए क्या होगा केवल और केवल unit digit इकाई एंग पर focus करना है इसके लावा किसी भी number पर focus आपको नहीं करना है 4 आएगा बागी लोग बताइए देखें साथ साथ मेरे साथ try कीजिए केवल और केवल unit digit को पकड़िए ठीक है टू इंटू 2 क्या होगा 4 केवल unit digit को पकड़ रख से चले इसके बाद अगले number का इकाई एंग को फिर पकड़िए 4 इंटू 7 क्या होगा 28 28 में क्या लेना है आपको केवल 8 लेना है ठीक है इस 8 को फिर किस से multiply करेंगे 3 से multiply करेंगे 8 3 से कितना हो जाएगा 24 24 में क्या लेना है आपको 4 लेना है और यह 4 क्या हो जाएगा आपका unit digit हो जाएगा 1 अंग हो जाएगा यह आपका answer clear है क्या ठीक है फिर से मैं आपको बोल देना चाहूं यहाँ पर complete number का multiplication आपको नहीं पूछा गया है यहाँ पर आपको पूछा गया है कि आपको बस 1 अंग last वाला number क्या आएगा या अंग क्या आएगा उसी को आपको बताने इसके अलावा किसी चीच पर focus नहीं करने है ठी केवल और केवल आपको यूनिट इजिट पर focus करना है इसके अलावा किसी पर focus नहीं करना है बागी लोग बताएंगे एकाई यंग क्या आएगा online में भी जो अगर जूरे हुए है तो answer देते चलेंगे और समझ में आ रहा है तो yes करके बताते चलेंगे ठीक है तो आया ठीक है चलिए फिर से एक बार देख लेते हैं मैंने कहा कि आपको केवल और केवल इकाई यंग पर focus करना है हमने 2 और 8 को multiply किया कितना है है 16 16 में केवल इकाई यंग बोलें तो कितना हो जाएगा 6 हो जाएगा इस 6 को फिर multiply करेंगे इकाई यंग से कितना होगा 6 होगा 12 और 12 में क्या लेना है आपको केवल 2 लेना है इस 2 को फिर किस से multiply करेंगे हम 9 से multiply करेंगे 2 9 से कितना हुआ 18 18 में क्या लेंगे हम केवल 8 को लेंगे और 8 finally किस से multiply को 4 से और 8 फूर से 32 32 में क्या लेंगे हम केवल 2 को लेंगे इन पूरे numbers को multiply करने के बाद 1 यंग केवल आपको क्या मिलेगा 2 मिलेगे हो गया समझ मैं है ठिक कि IKAI यंग कैसे ग्याद करना है और यही आपको ऐसे ही कुछ प्रश्ण आपको देखने मिलेंगे कहां पर यह वाला 8 और 2 16 हुआ 16 का केवल अपन 6 लिए 16 को पूरा नहीं लेना है IKAI यंग मैं बार बार यह चीज फोकस करवा रहा है आपको केवल यूनिट इस पर फोकस करना है और किसी पूरे नंबर पर फोकस आपको नहीं करना है केवल केवल IKAI यंग पर आपको ध्यान देना है अब देखी यह तो है normal question जिसको आप आसानी से handle कर सकते हैं अब problem किस में आती है उसको ध्यान से देखने है ठीक है problem कुछ ऐसे प्रश्णों पर आता है जहां पर आपको इस प्रकार से दे दिया जाए 243 और power में दे जाए 372 या 367 ऐसा कोई number दे दिया जाए और आपको बोला जाया कि इकाई यंग आपको निकालना है ठीक है तो actual में जो आपको practice या जो concept बताया जाएगा वो ऐसे प्रश्णों के लिए बताया जाएगा कि ऐसे प्रश्णों को आप कैसे हल करेंगे और problem कौन सी चीजों की आती है ठीक है नंबर्स में लिखते जा रहा हूं और उससे concept आपका एक conclusion निगलेगा उसको हम लोग लाश्ट में देखेंगे देखें अगर मैं बोलूं कि एक का power 1 कितना मिलेगा आपको एक का power 2 कितना मिलेगा एक का power 3 कितना मिलेगा 1 याने 1 एक ऐसा नंबर है जिसका power कितनों भी आप कुछ भी लोग आपको 1 ही मिलना है याने same number repeat होता है ठीक है अगला मैंने लिए 2 2 का power 1 कितना हो जाएगा 2 का power 2 कितना हो जाएगा 2 का power 3 कितना हो जाएगा 8 2 का power 4 कितना हो जाएगा 16 2 का पावर 5 कितना हो जाएगा 32 हो जाएगा 2 का पावर 6 कितना हो जाएगा 64 हो जाएगा 2 का पावर 7 कितना हो जाएगा 128 हो जाएगा 2 का पावर 8 कितना हो जाएगा 256 हो जाएगा यहाँ पर मैं एक चीज आपको दिखाना चाहँ कि यहां पर कुछ चीजे रिपीट होने वाली है और रिपीट क्या हो रहा है हम लोग फोकस करने वाले यूनिट डिजिप पर इक आई एंग पर जब मैं देखता हूं तो दो, चार, आठ, छे और उसके बाद फिर से दो, चार, आठ, छे और आगे फिर आपको जो सीरीज मिलेगी वो भी क्या मिलेगी दो, चार, आठ, छे की सीरीज मिलेगी मतलब ये दो का जो पावर है ये चार के सैंकल के बाद क्या हो रहा है रिपीटेशन के फॉर्म में आगया है मतलब ये चार के सैंकल के बाद आप 1010,000 कहीं पर भी आप जाओ चार के साइकल के बाद यही 2, 4, 8, 6, 2, 4, 8, 6 बार बार रिपीट होते रहेगा इसके लावा इकाई अंग में कोई दूसरा नंबर नहीं आएगा मैं इधर के अंगों की बात नहीं कर रहा हूँ जैसे अगर आप इसको आगे और बढ़ा कर चेक करना चाहते हो तो अब आपको 2 का पाउर 9 याद रखनी जरुद नहीं केवल यूनिट पर फूकस करना देखो देहां से 6 में 2 मल्टिप्लाई होगा कितना आएगा 12, 2 लिख लिए 2 में 2 मल्टिप्लाई हो कितना आएगा 4 आजाएगा 2 में 4 मल्टिप्लाई हो कितना आजाएगा 8 आजाएगा 2 में 8 मल्टिप्लाई हो कितना आजाएगा 16, 6 आजाएगा फिर आप मल्टिप्लाई करोगा फिर वही सीरीज बार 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 क्या होगी repeat होते जाएगी, समझ में आ रहा है यानि दो ऐसा नमबर है जिसके power में 4 के cycle के बाद हो क्या होता है repeat होते जाता है ये concept समझ में है, चलिए आगे वैसे ही कुछ numbers को फिर हम लोग देखते चलते हैं, ठीक है ये हुआ आपका 2 का power अगला number हम लेते हैं 3 3 का power 1 कितना हो जाएगा? 3 3 का power 2 कितना हो जाएगा? 3 का power 3 कितना हो जाएगा? 3 का power 4 कितना हो जाएगा? 81 ठीक? अब अगला पूलो के साठ 3 का power 5 हम को याद नहीं है आपको याद करने की जोड़नी केवल आप unit digit बोलो कितना हैगा केवल unit digit कितना हैगा एक में multiply करेंगे कितना 3, कितना मिल जाएगा यहाँ पर 3 मिल जाएगा, 3 का power छे लेंगे मतलब इसी number पर फिर क्या multiply होना है, 3, फिर क्या मिल जाएगा आपको, 9, 3 का power 7 फिर इसमें क्या multiply होगा तीन तो तीन निया 27 27 में क्या लोगे क्या वल 7 को लोगे 3 का power 8 में गए फिर क्या multiply हो इसमें 3 multiply होगा 3 सत्य कितना होगा 21 और 21 का कितना एक यहाँ पर क्या समझ मैं आ रहा है बताओ 3, 9, 7, 1 3, 9, 7, 1 मतलब यहाँ पर तो 3 के power है वो 4 के सैंकल के बाद ये भी क्या हो रहे है repeat हो रहे है हो रहा नहीं हो रहे repeat 3, 9, 7, 1 3, 9, 7, 1 3, 9, 7, 1 यह continuous में वैसे ही क्या है बढ़ता हुआ चला जाएगा 4 के सैंकल के बाद repeat होता जाएगा clear है? चलिए अगला देखे 4 का power 1 4 4 का power 2 16 4 का power 3 64 4 का power 4 कितना होगा? 16 का स्कुर कितना होता भी? 256 clear है क्या? ठीक अगला मैं आगे बढ़ूँगा तो क्या चीज़े होंगी उससे ध्यां से देखे 4 6 4 6 अगला क्या जाएगा बताओ? फिर 4 6 4 6 इस प्रकार से क्या होगा? बढ़ते चले जाएगा यहाँ पर बताओ क्या चीज़े हो रही है? कितने के सैंकल में repeat हो रहे है? 2 के सैंकल में पूर्णरा वित्ती हो रही है repeat हो रहे है बार-बार वही वही नंबर मतलब 4 6 4 6 4 6 आपका बार-बार वह नंबर आता जाएगा कहाँ पर? 1 यंग में फिर से मैं बोल दूँ यहाँ पर हम लोग केवल फूकस करेंगे यूनिट डिजिप पर 1 यंग पर 1 यंग के लावा नहीं है कि आपको रिमेनिंग नंबर कितने मिल रहे है क्या मिल रहे है यहाँ पर आपको ध्यान देना नहीं है क्लियर है के वहला पॉइंट? ठीक अगला देखिए 4 के बाद हम चलते हैं 5 की तरफ 5 में बताए 5 का पावर 1 क्या आएगा 5 का पावर 2 क्या आएगा 5 का पावर 3 क्या आएगा 5 का पावर 4 क्या आएगा तो यहाँ पर आप जब देखते हो 5 के बारे में तो आपको यह समझ में रहे है कि सैर आप कितनों भी पावर ले ले 5 की कितनों भी पावर ले ले वो सेम डिजिट ही unit digit क्या होगा, repeat होता जाएगा, याने यहाँ पर कोई cycle नहीं बनेगा, बनता 5 का कोई भी power लो, आपको unit digit पे वही same number मिलेगा, जैसे 1 के case में हुआ था सौंज मैं एक एक एला point, ठिक, चलिए अगला हम लेते हैं 6 6 में बदाईए, 6 का power 1 6 का power 2 6 का power 3 216, ठिक, अब इसे हम जब आगे बढ़ाते चलेंगे, तो आपको यह दिखेगा कि इसका unit digit, 6 6, 6, आगे भी 6, और कोई भी number आप ले लो, कोई भी power ले लो, यहाँ पर भी क्या होगा आपका same unit digit या 1 का एंग, repeat होता चला जाएगा मतलब, एक में भी वैसा ही case मिला 5 में भी वैसा ही case है और 6 में भी वैसा ही case है कि कितनों भी आप power ले लो unit digit में same number क्या हो जाते है repeat हो जाते है clear है कि इतना point, ठीक है चलिए अगला हमने लिए इसके बाद 7 7, 7 का power 1 7, 7 का power 2 बताइए 49, 7 का power 3 कितना हो जाएगा 3, 43, 7 का power 4 कितना हो जाएगा 2, 4, 0, 1 हो जाएगा अब 7 का power 5 याद करने की जुरत नहीं है आप यहीं पर बताओ इसमें 7 multiply होगा कितना आ जाएगा 7 आ जाएगा 7 का power 6 जब मैं लिया तो इसमें 7 multiply होगा क्या जाएगा 9 आ जाएगा 7 का power 7 अगर मैं लूँगा 7 multiply करो क्या जाएगा 7 या 63 याने 3 आ जाएगा 7 का power 8 में आप बढ़ जाओ फिर क्या multiply होगा 7 तो क्या जाएगा 1 आ जाएगा ठीक अब यहाँ पर देखो आपको एक चीज नजर आएगी कि यह जो नमबर है 7, 9, 3, 1 दिखा अब आगे जब बढ़े 7 के power 5 में तो वहाँ पर भी क्या है 7, 9, 3, 1 अगला क्या आएगा फिर से 7, 9, 3, 1 मतलब यहाँ पर एक चीज फिर से आपको समझ में कि सर यह 7 जो है इसके power में 4 के cycle में क्या हो रहा है फिर से पुन्रा वित्ति या repetition हमको नजर आ रहा है किसमे केवल और केवल unit digit में बाकी number की बात नहीं कर रहा हूँ यह number repeat नहीं होगा है ना आपका unit digit ही repeat होगा याने 7, 9, 3, 1 7, 9, 3, 1 7, 9, 3, 1 बार बार क्या होंगे repeat होते चले जाएएगे समझ में आए क्या ठीक है बिल्कुल यह concept भी बता रहा हूँ इसके बाद आपके conclusion होगा जिसको दिमाग में बठाना है उसके बाद आप question की तरफ आके बढ़ जाएएगे यहां तक चीज समझ में ठीक अगर कोई जुड़े हैं तो आप अपने doubt पूछ सकते हैं और समझ में आ रहा है तो yes करके बदाएब ठीक है अगला बदाएगे आठ का पाःब एक कितना होगा आठ का पावर दो कितना होगा आठ का पावर तीन कितना होगा 5, 1, 2 आठ का पावर चार हो जाएगा 4096 ह길ब अब 8 पावर 5 का unit DT बस बता दो आप कितना आएगा unit DT बता दो इसमें 8 multiply करोंगे 8.26, 48, कितना जाएगा 8 आजाएगा, 8 का power 6 में बता हो, कितना आजाएगा 644 64 का केवल 4 8 का power 7 में कितना मिल जाएगा 8 multiply के कितना मिला 2 मिला, 8 का power आठ में आये, आठ दुनी सोला कितना मिलेगा आपको 6 मिल जाएगा, अब यहां से देखकर फिर आप एक conclusion निकालेंगे कि सर यहां पर देखें हम 8, 4, 2, 6 8, 4, 2, 6 आगे भी क्या मिलेगा 8, 4, 2, 6 मतलब 4, 4 के cycle में यह भी क्या हो रहा है, repeat होता चला जा रहा है, clear है क्या 8, 4, 2, 6 8, 4, 2, 6 में repeat हो गया clear है, चले अगला एक last number 9 9 में देखें 9 का power 1, 9 9 का power 2 81, 9 का power 3 729 9 का power 4 कितना 6, 5 6, 1 ठीक है अब यहीं पर हम कानी रोग देते हैं आगे बढ़ना तो बढ़ सकते हैं बढ़ मैं आपको यहाँ पर एक चीज दिखा देता हूं 9, 1, 9, 1 अगला क्या है गा 9, 1, 9, 1 clear है मतलब कितने के cycle में repetition हो रहा है power में 2 के cycle में 9, 1, 9, 1, 9, 1 कहीं पर भी अगर हम बढ़ें तो 2 cycle में ही क्या हो जागा यह repeat हो जाएगा clear है ठीक last एक number और ले लेते हैं वो है 10 10 का आप कोई भी power low unit digit में आपको केवल एक केवल क्या मिलेगा 0 ही मिलेगा ठीक है तो 10 वाले में कोई समस्या नहीं है 10 वाले में आपको 0 मिलेगा 5 वाले में 5 मिलेगा 6 वाले में 6 मिलेगा और 1 वाले में 1 मिलेगा ठीक है अब जितने भी number सम लिखे अब इसके conclusion में बताने वाला हो यह आपको रट्टा नहीं मार रहा है इसके conclusion बता रहा हूँ उसको आपको दिमाग में बैठाना है ठीक है चलिए अब देखे इतने number का conclusion क्या है जो आपको याद रखना है ठीक है याद क्या रखना है उसे द्याद याद आपको पहला point यह रखना है कि 1, 5, 6 ऐसे number है जिसमे same digit repeat होते है same digit या same number उसी के उसी में आ जाते है पावर में same digit repeat होते है ठीक इसके अलावा अगर हम बात करें 2, 3, 7 और 8 जो है 4 के पावर के बाद repeat होते है या 4 के cycle में पुन्रावित्ती इनकी होती है clear है इसके अलावा हमने देखा 4 और 9 ऐसे number थे जो 2 के cycle में repeat होते है clear है क्या यह आपका चार बार में पुन्रावित्ती करेगा और अगर यहाँ बात करें तो यह दो बार में पुन्रावित्ती करेगा तो आपको याद रखना है इस point को बागी चीजों को आपको कहीं पर कुछ याद नहीं रखना है ये point आपको याद रखना है ठीक है दो तीन साथ आठ चार के सैंकल में ठीक चार और नो दो के सैंकल में repeat हुआ था एक पांच और छे सेम नमबर ही repeat हो जाता है अब इतनी चीजों को दिमाग में बैठाने के बाद आप कोई भी question को handle करने के लिए आप तयार है आपका ये basic concept बन चुका है आपकी question कैसे भी पूछे जाए अब उसे आप बना सकते हैं ठीक है कौन सा double digit कैसे double digit मतलब वो अलग case है वो अलग अभी simple हम लोग बस power का ही निकालना सीखेंगे simple basic power का निकालना वो power to power वाला concept अलग है अभी हम लोग simple questions को देख रहे हैं ठीक है ये हुआ चलिए अब आईए questions पर ठीक है जैसे आपको question देगा find unit digit एकाई अंक ग्याद करें एकाई अंक ग्याद करें ठीक है पहला question आपके पास 243 power में 47 ठीक है 243 power में 47 ध्यान से देखेंगे method जो जो तरीका अपना रहा हूँ उसी तरीके का according आपको बनाना है और solve करना है ठीक है मैंने कहा कि आपको unit digit में solve करने के लिए केवल और केवल एकाई यंग पर ध्यान देना है और किसी नमबर पर ध्यान नहीं देना है 243 में अगर मैं देखता हूँ तो 3 क्या यहाँ पर unit digit है तो मैंने क्या किया इस unit digit को बाहर निकाल लिया और 3 की power क्योंकि हमारे पास 47 है तो 47 को as it is हम क्या कर लेंगे लिक लेंगे इस 3 को देखने के बाद मुझे यह समझ में है कि 3 ऐसा नमबर है जो 4 के cycle में क्या होता था repeat होता था ठीक है जितने के cycle में repeat होगा उतने के cycle में आप क्या करेंगे इस 47 को अगर 3 4 के cycle में repeat होता है तो 47 को आप क्या करेंगे 4 से divide कर देंगे क्या कर देंगे 4 से 4 से divide कर देंगे 4 से divide करने के बाद आपको जो remainder मिलेगा ठीक है जैसे आपने क्या किया 47 को आपने क्या किया divide किया किसे 4 से 4 से कितने बार में जाएगा यह 44 बार में कितना बचा आपका remainder 3 बचा तो आपको करना क्या है? यह जो remainder या जो sakesfal आपका बचेगा, sakesfal या जो remainder बचेगा उसे आपको power में लिख लेना है, किसको लिखना है? remainder या sakesfal को, तो अगरा step क्या होगा आपकод? 3 की power आप क्या लिखोगे? sakesfal कितना है आपके पास? 3, अब बताये 3 का power 3 क्या होता है? 27, के unit digit में क्या हो जाएगा 7 तो answer क्या हो गया आपका 7 ठीक है 3 का cube 27 होता है बट आपको पूछा क्या है 1 यंग answer क्या हो जाएगा 7 ठीक है यह हो गया आपका answer ठीक है ध्यान से देखिए कहीं पर भी कुछ समझना आया हो तो पूछ लेंगे बिल्कुल basic है इतनी चीज़े को आपको समझना जरूरी है बागी note कर लिए सब चलिए अगला question देखिए 247 power 321 ठीक है यहाँ पर भी आपको क्या करना है unit digit find करना है इकाई अंक ग्याद करे unit digit find करे बदाई 247 power में 721 ठीक है step by step अभी आप आपकी सुरुवात है इसमें बिल्कुल basic चीज़ों को आप कर रहे हैं तो आपको हड़ बलाना नहीं है ठीक है concept एक बार बन जाएगा उसके बाद आपको दिक्कत नहीं होगा पहले आप आराम से बनाई है सीखिए चीज़ों को उसके बाद question को आप आसानी से फिर बना सकते हैं कितना रहे है ठीक है देखे सबसे पहला काम जैसे मैंने कहा कि आप unit digit को बाहर निकाल लेंगे unit digit आपको कितना मिला 7 7 का power कितना है आपके पास 321 321 है अब मैंने कहा कि यह 7 है 3 है 4 है इसकी सबसे मैंने बताया कि कितने सैकल में repeat होते है वो आप check कर लो तो 7 जो है कितने सैकल में repeat होता है 4 के सैकल में repeat होता है तो आप क्या लिखोगे 7 321 बटा क्या लिखोगे 4 clear है किया इसके बाद मैंने बताया था कि जब आप इसे divide करोगे 321 upon 4 करोगे तो जो successful बचेगा उसे हम power में लिख लेंगे ठीक है तो हमारे पास successful कितना बचेगा वही remainder कितना आएगा 1 आएगा remainder हमको 1 मिला तो 7 कपा और 1 कितना होगा 7 और यही क्या हो जाएगा आपका answer unit digit बिल्कुल कहीं पर भी हडवराना नहीं है बिल्कुल आराम से बनाना है चीजों को एक एक point को आपको दिमाद में बिठाना है है ना उसके बाद ही question को समझ रहा है ठीक है यहां तक किसी को doubt हो तो पूछ सकते है हो गया आगे बढ़े दाश को से unit digit इकाई यंग ज्याद करना है फिर से बोरा हो हडवराना नहीं बिल्कुल आराम से ध्यान से समझ के बनाना है ठीक है एक एक point आपको समझ में आएगा कहां पर गल्दी होती है और कैसे आपको exam में बनाना है टू आर है ठीक है इसके बाद आपकी एक English के class होगी है न second class आज English के रहेगी जो भी आप demo देख रहे है उनकी class आज English के रहेगी second class ठीक है तो सभी उसमें जूडेंगे और English को भी अपना better करेंगे ठीक है best उसमें भी आपको अपना करना है चलिए देखे यहाँ पर आपके पास नमबर है 4682464 डन ठीक है चलिए पहला काम आपको क्या करना है 8 को बाहर निकाल लेंगे जैसे मैंने कहा कि unit digit को आपको focus करना है आपने क्या किया 8 को बाहर निकाल लिया और यहाँ पर आपके पास power कितना है 2464 डन फिर मैंने कहा कि आपके पास यह जो number है आप चेक करेंगे 8 जो है कौन से cycle में repeat होता है कौन से cycle में वो 4 के cycle में वो पुन्रावित्य उसकी repetition होती है तो आप क्या कर देंगे यहाँ पर 4 से divide कर देंगे डन 4 से divide करने के बाद मैंने बोला कि आप से cycle चेक करिए तो आप बोलेंगे सर यहाँ पर जब हम 8 को से cycle मिला या इसको जब divide किये तो से cycle हमें कितना मिला 0 डन से cycle क्या मिला 0 मिला अब यहाँ पर 99% लोग गल्ती कर जाते है गल्ती क्या होती ध्यान समझे हम अगर घातां कर्णिया side indices के बारे में थोड़ा basic concept जानते है तो हमको यह पता है कि किसी का भी power अगर 0 होता है तो उसका value क्या बन जाता है 1 बन जाता है बट यहाँ पर आपको वो logic अभी नहीं लगाना है मैंने कहा कि भई आपको अभी मैं जो सिखाया उतने में ही आपको दिमाग लगाना है अभी मैंने आपको क्या सिखाया किसी का power 1 है 2 है 3 है 4 है 4 के बाद 5 में repeat हो रहा है यह मैंने सिखाया कहीं पर मैंने art का power 0 निकालना नहीं सिखाया तो आपको यह मान के चलना है ये चार में से ही कोई ने कोई आंसर होगा ठीक है आपके लिए remainder एक बच सकता है दो बच सकता है, तीन बच सकता है चार कभी remainder बचेगा क्या आप खुद ही बताओ समझे रहे फिर से मैं आपको कुछ चीज़ें यहां पर conclude करता हूँ ज्यान से देखना यहां पर चार लेते हैं ठीक है चार से दिवाइड 61 है अपके पास चार से आप दिवाइड करेंगे remainder कितना मिलेगा बताइए 1 मिलेगा ठीक फिर मैंने लिए 62 4 से दिवाइड किया remainder कितना मिला 2 फिर मैंने लिए 63 63, 4 से divide किया, remainder कितना मिला? 3, अब बताओ जब मैंने लिया 64, 74, 4 से divide किया, तो आप बताओ अग़ला आपको 4 remainder मिलता है क्या? नहीं मिलता, remainder क्या मिल जाता है? 0, अब अगर मैंने 65 by 4 किया, remainder कितना मिलेगा? 1, फिर 2, फिर 3, फिर 4 मिलेगा क्या? नहीं मिलेगा याने जो आपको remainder 0 मिल रहा है वही actual में क्या है 4 है ठीक है ये जो 0 मिला है actual में क्या है ये 8 का power 4 है क्योंकि आपको 4 मिलता ही नहीं है remainder में 4 आपको मिलेगा ही नहीं तो जो आपका 0 है वही क्या है 4 है समझ में आया क्या ठीक, अब आपको answer क्या देना है 8 का power 4 निकाल कर देना है और 8 का power 4 में unit digit क्या आती है वो बताओ ठीक है, 8 का power 4 क्या होता है आपका 4096 और 4096 में unit digit क्या है 6 है, तो 6 क्या होगे आपका answer हो गया समझ मैं आपके hello point, ठीक है एक का पता है, आपको 2 का पता है, 3 का पता है 4 आपका कभी नहीं आएगा क्योंकि उसके जगा आएगा, क्या जीरो और जीरो आएगा, वही क्या है, आपका power 4 बन जाए बहुत ध्यान से छोटी-छोटी चीजों को देखना क्योंकि आपका question बहुत ज़दा tough नहीं आता, बट normal चीजे हैं tough हो जाती है, क्योंकि आप एक topic पढ़कर नहीं जा रहे हैं आपके पास वहाँ पर 30 से 35-40 unit आपके साथ एक बार में आपको मैस्क के रहेंगे वहाँ पर ये छोटा सा छोटा ये point आपको गलती करवा सकता है इसलिए अभी जितनी चीज़ों को देख रहे हैं घर में एक बार कम से कम आप जाकर बनाईगे आप कोई भी paper उठाईए unit date के visit के questions है या कोई भी book उठाकर देखे वहाँ पर उसे बनाकर देखे आपको यहाँ से भी एक handout में provide करूँगा उसको भी आप solve करके देखे ठीक है आपको समझ में आएगा कि कहां आपकी गलतियां हो रही है max का solution यह है कि उसको practice करना पड़ता है theory को आज आप एक बार पढ़ लिजे पानी पत की लड़ाई कब हुई है ना और उसको आप एक बार दिमांग में बैठा लिजे वो साल दो साल बात भी वही रहेगा वो कभी बदलने वाला नहीं है ठीक है बट max ऐसा है कि आज आपने 12 का table याद किया और 10 दिन बाद आपने repeat नहीं गया तो बारक पहाड़ा भी आदमी भूल लाता है अभी भी क्या है आप इसकूल टाइम में जो 10 तक का table याद किये थे उसके आगे का table किसी को याद नहीं होगा है किसी को याद है नहीं मैं बता रहा हूं नहीं selected जो banking का इंदम तयारी करते ना core banking वाले वही थोड़ा मूँ 20 तक कर या 30 तक कर table याद करते हैं बागी कोई exam का कोई छात रहना max में सबसे पहला चीज जो table याद करना होता है उसी काम को नहीं करते हैं क्योंकि इसकूल टाइम में अपन जैसी 11-12 तक पहुंचे फिर तो हम बन जाते हैं विद्वान फिर तो हमको पता है 12 और 12 गुरा करते हैं आराम से तो आ जाता है जो गुरा करना है multiply करना है कर लो 10 तक का बस्याद होना जरूरी है उसके बाद तो हमँचे बाद तक का भी table solve कर लेते हैं ठीक है बड़ याद करने से फायदा ये है कि आप instant में जो आपका time जाता है वो time वहीं पर बचेगा क्लिर है क्योंकि मैंने exam में ये भी देखा है कि भाई बच्चे जो है 12 इंटो 9 भी करते हैं ऐसे बैट के और आराम से चेक करते हैं क्योंकि उनको अपने उपर doubt है कि 108 होगा कि नहीं ठीक है और वो doubt का clear होगा जब आप थोड़ा उतनी चीज़ों को basic चीज़ों को क्या कलने है रट्टा मार ले ठीक है इसलिए हमें सब बोलता हूँ कि table label जो basic चीज़ों उसको रट्टा मार लो उसको ये मत छोड़को रखे कि exam में करेंगा एर एक्जाम में आप देखो प्रेसर कैसे बढ़ रहे है टाइम दीरे दीरे कम किया जा रहे है तीन गंटे के exam होता थे वाप हम दो गंटे पर आ गया दो गंटे से देड़ गंटा हो जाएगा देड़ गंटा हो जाएगा समझे बार है question वही रहेगा question इद्दम easy level का ही पूछेगा यही question basic question ही देदेगा बड pressure कप create हो जाता है जब time आपको क्या हो जाता है कम हो जाता है time जैसे से कम होगा वैसे से pressure build up होते जाएगा question easy रहेंगे वही tough बन देगा ठीक है कोई question tough नहीं होता concept आपको पता होता है बड़ time के कारण वहाँ पर दिक्कते आ जाती है ठीक है चलिए अगला question देखते है हर question में आपको एकए concept सीखने को मिलेगा है ठीक है हर question में एकए concept सीखने मिलेगा बिलकुल उसको ध्यां से समझते जाना और दिमाग में बैठाते जाना इस question में भी आपको एक concept बताने वाला हूँ question बने का normal तरीफे से बट एक concept बताने वाला हूँ जो आपके problem को solve करेगा ठीक है बताइए इसका answer क्या होना चीए कितना है 6 आया ठीक है अब जिनका 6 नहीं आया या 6 आने के process में जो time लगा वो time किस में लगा मैं बता रहा हूँ आपको 4 से divide करने clear है 4 से divide करने में आपने या नहीं किया आपने क्या किया पहला काम आप जैसे करते हैं वैसे किये 2 को common निकाल लिया आपके बाद यहाँ पर 3, 4 6, 2, 9, 8, 4 ऐसा एक number था और आपके पास target क्या था इसको जब तक आप 4 से divide नहीं करोगे आपको remainder पता नहीं चलेगा अब ध्यान से एक point note करके लिख लेना एक point जो मैं बता रहा हूँ उसको ध्यान देना 4 का एक divisibility rule होता है विभाजता का एक नियाम होता है 4 का 4 का एक विभाजता का नियाम होता है कि 4 से divide होने वाले किसी number को अगर आपको check करना है यहां पर बोलने का मतलब यह है कि अगर किसी संख्या की लास्ट दो डिजिट इकाई और दहाई यहना लास्ट दो डिजिट जो है अगर 4 से divide होते है उसका मतलब यह है कि पूरा का पूरा number 4 से divide हो जाता है ठीक अब यहां पर उस concept को use कैसे करना है concept को use ऐसे करना है कि आपको केवल focus किस पे करना था 84 पर आपको पूरे number को divide करने की जवरत दिया आप केवल 84 को divide करके देखो अगर 84 divide हो गया तो completely divisible है ठीक और नहीं हुआ मतलब मालों की बाद यहां पर 85 रहा 85 रहा तो remainder कितना मचेगा 1, 86 रहा तो 2, 87 रहा तो 3, 88 रहा तो 0 कड जाए समझ में आया क्या बोला मैंने आपको 4 से divide करना था आपको बस last 2 number को focus करना है last 2 number में अगर बच गया तो remainder नहीं बचा तो 0 या 4 अभी के case में क्या हो रही है completely cut जा रहा है मतलब 2 का power actual में क्या मिल रहा है आपको 0 और 0 के बारे मैंने क्या बता है उसको क्या लेना पड़ेगा आपको 4 लेना पड़ेगा क्योंकि 4 नहीं आता है तो 2 का power 4 क्या होता है आपका 16 होता है और 16 में क्या लेना है आपको केवल 16 लेना है यही क्या होगे आपका answer होगे ठीक है समझ मैं है तो जो आपका remainder रिमेंडर या सेस्फल निकालने में आपको जो दिक्कत जारी थी, वो चार वाले में याद रखना कि आपका लास्ट दो डिजिट का हम लोग चेक करते, लास्ट दो डिजिट अगर आपको डिवाइड हो जाता है, मतलब वो चार से कम्प्लिट्री डिवाइड होगा, और नह सिस्टम आप मान के चलिए, सिंप्लिफिकेशन का ये पार्ट है, और सिंप्लिफिकेशन के आपके कोई भी एक्जाम, एनी एक्जाम आप देजिए, बैंक दीजे, एससी दीजे, रिल्वे दीजे, क्योंकि मैक्स ऐसा चीज है ना कि सबजी में नमक कितर है, ठीक है, और न सियारी अगर कर रहे हैं, तो आपको मैकस ये तैयारी करनी पड़ेगे, और मैकस अगर आपका बैस्ट है, तो कम सकम 50% माक्स आपके सेक्यूर हो जाते हैं, और कई बार इसी के भरोशी आपका पूरा एक्जाम भी निकल जाता है, रेल्वे के एक्जाम तो इसी के भरोशी कई एक्जाम बच्चों के निकल चुके है, तोब कि जीके आप पड़ चुके हो, थोड़ा सा मैनत इसमें करना है, और पेपर निकाल लेए, ठीक है, इस बार का कलेंडर सभी एक्जामों के लिए, सेंट्रल के लिए तो एट डीस सब ने बता दिया है, कब कब क्या क्या जारी कर रहे हूं तो उसका केलेंडर तो डिक्लेर कर देता है अब यह आपका ग्रामिड बैंक का जहां तक आज क्या तारी में ग्रामिड बैंक का सबसे बेस्ट मोगा आया था इस बार की आरारबी के लिए अगर आप जाना चाते हैं अपने लोकल इस्तर पर रहना चाते हैं तो आपको लगबग 300 पोश्ट है इने बैंक में लोकल में 300 पोश्ट आपको मिल रहे हैं प्लस पॉइंट यह कि इंग्लीज उसमें फेस नहीं करना पड़ता किवल इंदी का सब्जेक्ट आप चॉइस करके बना सकते हैं उसमें प्लस पॉइंट होता है अगले एक आई बी पियस होगा जिसमें आपको सहरी छेतरों के बैंक पर दिया जाता है जो पी एन बी एन ब आप जो ग्रेजुएट चात रहें उनके लिए आएगा क्या नॉन टेक्निकल पॉपुलर केटेगरी एंटी पीसी का एक्जाम यह बेस्ट टू बेस्ट जॉब है रिल्वे में जिसको वाइट कलोर्ड जॉब टाइप में करना है डी आरेम ओफिस देखे राइपूर का दे निवार हाप दे आ तो छुटी टाइम टू टाइम जाना है टाइम टू टाइम आना ना कोई ओवर टाइम ना कुछ समझ में रहे हैं और वो जौब कहां से मिलीगे आपको एंटी पीसी से जो निकलेगा वो क्लेरिकल में जाएगा टिकेट काउंटर में बैठे अराम से टि तो आपको देखना है कि आपको एपॉर्चुनिटी कैसे करना है रेलोई ने बताया है कि हर साल अपन थोड़े-थोड़े मातरा में लेंगे पांस साल के उसने क्लियर कर दिया एक साथ आती थी वेकैंसी पचास साथ आठ अब बुला है एक साथ हम नहीं निकालेंगे ब्रे नहीं सोचोगे तो वो आपके तरफ नहीं आएगा आपको जाना पड़ेगा उस एक्जाम की ओड़ ठीक है तो एक कॉपी में कम से कम सिलिवर सिलिवर से इस बेसिक चीजों को आप हमेसा नोट करके रखिए कौन को इसे एक्जाम के लिए क्या क्या डिमांड है ठीक है एक common goal से ही बहुत सारे एक्जाम आपके निकल सकते हैं ठीक है चलिए तो यह वाले समझ मैं आला point ठीक है कौन सी चीजों कैसे कर रहा था चलिए एक question और देख लेते हैं ऐसा ही find the unit digit unit digit एकाई अंक ग्याद करना find the unit digit एकाई अंक ग्याद करना cycle पहले देखेंगे check करेंगे कौन से cycle में repeat हो रहा है क्या हो रहा है और उसके हिसाब से solve करेंगे तरीका मनें बताया है कहाँ पर problem जाएगी उसका solution मनें बता दिया है बस आपको solve करना है ठीक है तीन को आप निकाल लीजे तीन के बाद आपके पास है 2, 7, 8, 9, 4, 3, 2, 5, 6, 7 इतना बड़ा number power में दे दिया गया है तो ठीक इसको divide किससे करना है अब आपको 4 से क्योंकि यह 4 के cycle में क्या हो रहा है रिपीट हो रहा है अब अगर 4 से divide करना है तो मैंने आपको कहा कि पूरे के पूरे number को आपको focus करनी की जरुवत नहीं है आप target करेंगे किसको केवल 67 को या तो 67 पूरा का पूरा divide होगा और या तो अगर divide नहीं हुआ तो आपको क्या देगा remainder या successful दे देगा तो यहाँ अगर 67 को अगर 4 से divide करते हैं तो कितना remainder मिलेगा 3 मिलेगा clear है क्या 64 तक जाएगा 64 के बाद आपको 3 remainder मिल जाएगा मतलब 3 की power आपको क्या मिलने वाली remainder में 3 मिलने वाली है और 3 का cube कितना हो जाएगा 27 और 7 हमारा unit digit हुआ और यह हमारा क्या हो गया answer हो गया clear है क्या थेक तो आपको power को देखकर कितनों भी बड़े power हो उसको देखकर डरनी की जरुबत अब नहीं 4 से divide होगा mostly 4 का cycle है और 2 का cycle और 1 का है एक का तो same number repeat हो जाएगा वो आपको दिक्कत नहीं देगा 4 का cycle वाले हम solve कर चुके हैं चाहे 3 आए 2 आए और 7 आए या 8 आए उसके लिए आप question ऐसा बना सकते हैं ठीक है अब हम देखते हैं कि 2 के cycle वाले question को हमको कैसे solve कर रहे हैं यह हो गया ठीक चलो अब बाहर दाने कहां अब 10 मिनट रोग जाब पानी थोड़ीं किर वे रुख जा भी छोटास concept बच्चा है अगर देखना है तो ठीक है मैं तो फिल लेट हो रहे जा सकते है लेट हो रहे है खुदे में confused हो क्या हां तो मैं तो वहीं बोला क्या है अरे एक गंट की तो class है उसी जीच को दो दस मिनट मेरे को और बताना है यह last concept है इसको देख लो फिर चले या क्या है झाल झाल देखें दान से ठीक है लाश्ट कॉंसेप्ट और रिदम ही बहतर इन कॉंसेट इसका ठीक है बहुत आसानी से बनने वाला कोश्चन है ठीक है अब यहाँ पर क्या है आपके पास जो कोश्चन्स है उसमें जो रिपीटेशन हो रहा है वो आपको इस समझ में आएगा कि यहाँ पर दिया हुआ है चार यानि दो के सैंकल में चार दिया है मतलब दो के सैंकल में नो दिया है मतलब दो के सैंकल में यहाँ पर भी नो जो है दो के सैंकल में चार और चार सभी के सभी कहीं न कहीं जो question दिख रहे है वो आपके दो के cycle के repetition वाले प्रश्णा है कितना समझ मैं आया की नी ठीक है unit digit पर focus करना है मैंने कहा 4 और 9 जो है आपके 2 के cycle में repeat होते हैं और उसी के according आपको यहाँ पर number या question दिया हो ठीक जब आप 4 का power 1 लेते हो और जब आप 4 का power 2 लेते हो ठीक है दो के बाद repeat होना चालो हो जाता है इतना पता है 4 का power 1 जब लेते हैं तो 4 आता है और 4 का power 2 लेते हैं तो क्या आता है 6 आता है ठीक है मतलब unit digit में क्या है 4 और 6 ठीक द्यान से देखना है आपर ये चार का पावर वन जो है एक क्या है और नमबर है विसम संख्या है एक क्या है विसम संख्या है और दो क्या है एक इवन नमबर है ये क्या है संख्या है और एक क्या है विसम संख्या है समझ मैं है क्या याने odd में क्या होगा, 4 आएगा E1 में क्या आएगा, 6 आएगा odd में क्या आएगा, 4 आएगा E1 में क्या आएगा, 6 आएगा ठिक, अब ध्यान से देखो 9 के वारे में, 9 का power 1 कितना आएगा, 9 आएगा 9 का power 2 कितना आएगा 81 आएगा अब ध्यान से देखाएं 9 के पावर 1 में 9 मिला 9 के पावर 2 में 9 के पावर 1 में 9 मिला 9 के पावर 2 में क्या मिला ये क्या है आपका और नंबर और और में क्या मिला 9 और even में क्या मिला आपको even में क्या मिला 1 में याद करने की ज़रत नहीं 9 का power 1, 9 का power 2 बस ध्यान में रखता है 1 में क्या आया 9 और 2 में क्या आया 1 इतना निकाल लोगे 4 का power 1 में 4 आएगा 4 का power 2 में ठिक तो even और odd के अलावा और कुछ होना है क्या even और odd के अलावा और कुछ ही नहीं होना है unit digit में अब ध्यान से देखना questions में देखे 4 को लिया मैंने यहाँ पर 4 का power मेरे पास किता है 2, 8, 7, 8, 4, 3 clear है 2 के cycle में repeat होता है तो 2 के cycle में repeat होने के कारण हम क्या कर सकते हैं तो 2 में divide कर सकते हैं बट मैं बोरा है आपको 2 में divide करने की जरुवत नहीं जैसे 4 से divide किये थे वैसे 2 से divide नहीं करने आप देख कर ही answer बता दोगे देख कर answer कैसे बताओगे यह वाला जो number है, odd है की even यह बताओ odd है तो मैंने बताया था 4 का power odd में क्या होता है 4 होता है 4 का power यह क्या होता है 4, answer क्या है हो गया अगला देखो ध्यान से यहां देखो चार का power अमारे पास क्या है 8, 4, 6, 2, 4 ठीक है, बताईए 4 के power में क्या है E1 है, अगर E1 है तो 4 के power E1 में में मैंने क्या बताएगा 6 हैगा, तो answer क्या हो जाएगा 6 हो जाएगा, divide करना पड़ेगा क्या नई केवल और even और odd को समझना है ठीक अगला बताईए 9 है यहाँ पर 9 का power कितना है 2 4 3 1 बताईए 9 के power में odd है कि यह even है odd है odd के लिए मैंने क्या बताया था 9 हो जाएगा ठीक 9 का power 1 क्या होता है 9 clear है क्या विसम में 9 का power 1 होगा 9 क्या हो जाएगा 9 ही हो जाएगा अगला बताईए यहाँ पर क्या दिख रहा है 9 9 का power 7 8 2 4 even है की odd है यह even है अगर यह even है तो क्या होगा 1 हो जाएगा clear है क्या अगला बताईए यहाँ पर क्या दिख रहा है 4 4 का power कितना है 2, 3, 4, 9 क्या है even है क्या odd है odd है तो 4 का power odd में क्या होगा 4 हो जाएगा clear है तो इसका answer क्या हो गया 4 last बदाइए 4 का power हमारे पास है 1, 2, 3, 4, 5 6, 7, 8 odd है क्या even है even है तो 4 का power even में क्या होता है 6 odd हो गया ठीक है even odd, even odd 4 और 9 में बस इतना ही खेलना है 1, 5, 6 में तो देख कर ही बता दोगे उसका answer तो वही आना है इसमें थोड़ा सा दिमाग लगा है even odd और और चार वाले में बस थोड़ा सा calculation करना है और किसी में कुछ करने की जरुद नहीं ठीक है sum और विसम sum में 4 का power एक लेंगे sorry, sum विसम में 4 का power आपको एक लेना है sum में 4 का power दो लेना है वैसे ही आपके 9 में अगर बात करें विसम अगर कहेगा odd अगर कहेगा तो 9 का power 1 ले लेंगे और 9 का power 2 कप के case में जब आपका even number बोलेंगे done, बस power check करना, answer बताना है और कुछ यहाँ पर नहीं ठीक है तो इतनी चीजों को आपको एक बार revision करना है घर में खुद एक बार बना के देखेंगे nest class में हम लोग इसका nest level यानि की nest और कैसे इसके questions बनते हैं कहाँ पर complication आते हैं, कैसे different type के exam में questions आये हैं, उसको हम लोग solve करेंगे, unit digit का ठीक है, यहाँ तक किसी को अगर किसी परकार का doubt है, online में भी अगर कोई जुड़े हैं, तो वो भी अपना doubt पूछ सकते हैं, और यहाँ पर अगर आपको doubt है, तो आप लोग भी यहाँ पर पूछ सकते हैं, ठीक है, इसके बाद आपकी English की class होनी वाली है, English की class को जरूर attend करें, बहुत अच्छी है एक class होने वाली है, सारा आज लेंगे आपकी class, ठीक है, English को कि आपके कोई भी exam अगर आप देते हैं, व्यापम में दें, या SSC में दें, आपको वहाँ पर एक English के questions या English के टॉपिक वहाँ पर रहता ही रहता है, ठीक है, तो उसके लिए आपके लिए best हो जाएगा, done, ठीक, चलिए, okay, thank you